नेक्स अब हमारे चैप्टर निबर 3 है दिप्रियोडिक टेबल ठीक है डिफरेंट एलिमेंट्स मुझूद है दुनिया के अंदर जिससे जो है वो डिफरेंट सबस्टांसिस मिलकर बने हुए है ठीक है कार्बन है अडरोजन है अक्सीजन है फ्लॉरीन है नियोन है इस डिफ इस तरह को होता है अब हम इसको रीड कर लेते हैं इस वेरी डिफिकल्ट तो इमेजिन एनिफिंग एस स्मॉल एज एन एटम को मैयर इमेजिन करना के उसका साइज कितना होगा वो बहुत मुश्किल है अंडर्ड मिलियंग अंडर्ड मिलियन ओफ तेम साइड बाइसाइड अगर हम साथ साथ बिल्कुल जोड भी दें तो वो सिरुफ और सिरुफ कितना बनेगा वन सेंटीमिटर जैवो उसकी लेंगी डिस्पाइड डिस साइंटिस है बिन एबल तो फाइंड आउट अग्रेड डिल अबाउट एटम इसके बावजूद भी जैवो साइंटिस जैवो फाइंड आउट कर चुके हैं साइंटिस कुरेंटली बिलीव डैट एन एटम कंसिस्ट ओफ अ डेंस नुकलिएस साइंटिस जैवो यह हमने पहले भी पढ़ लिया वाकि एटम के अंदर क्या है सेंटर में एक नुकलिएस होता है ठीक है इसके अंदर मैस है मतलब व एलेक्टरॉंस नुकलिएस के बाहर जैवो शेल्स होते हैं और शेल्स के अंदर जो है एलेक्टरॉंस रिवॉल्फ कर रहे होते हैं कि ठीक है कि नुट्लिएस के बाहिर स्पारेट्रों का शफ होता है ते नुट्रींस के आंदर कौन कुन सपार्टिकल्स जी को सिसको क्या गैते हैं प्रोट्टों कहते हैं उसे कह और एक ऐसे पार्टिकल्स में नुकिलेस के इंदर मुझूद है तो यहां पे उन्होंने ब्लू color से show की हैं जिननके ओपर कोई charge नहीं होता, उनको हम क्या कहते हैं, Neutrons, ठीक है तो हम यह यह एक्टम की shape है, यह center में एक nucleus होते है, nucleus के बाहर जो है, वो electron के shell होते हैं, जिसके अंदर electron राकर revolve कर रहे होते हैं कि इसके γिर्द nucleus की गिर्द और nucleus के अंदर क्या क्या चीज़े है positive charge particle is protons और जो neutral particle है वो क्या है neutrons neutrals mean no charge neutral का मतलब है उसके उपर कोई charge नहीं है और electrons पर कों से charge है negative charge ये atom की composition आपने याद रखनी है thank you